हलो गुड बार्णिंग फ्रेंड्स आज गुजरादी चेप्टर नंबर सेवन वीडी वाड़नारा वो पोयम को हमको समझना है वीडी वाड़नारा वीडी एटले घास अने वाड़नारा यानी काटने वाला वो पोयम जवर्चन मेगाणी ने लिखी है जवर्चन मेगाणी एक सरस मजाना यहमनों जे संग्रव छे रड़ी आड़ी रात ए लोग गितनों जे संग्रव छे तेमाथी आप वेम लेवा मा आवेली छे ज्यादातर लोग गित यानी लोगों के द्वारा गाया हुआ गित इसको हम लोग गित केहते ज्यादातर लोग गितों का संबंध ग्राम्य जीवन यानी रूलर एरिया के लोग किस प्रकार से रहते हैं और उस प्रकार के जीवन यानी गाउं का जीवन गामडे थी रहवावडा मानसो नुँ जीवन अने तेमना जे आनंद प्रमोद माटे जे यो भेगा मडीने आनंद माटे जे गीतों गाईच अने लोको द्वारा रचातों गी तेने लोग गित केवामा आवेच एटले मोटे बागे नो संबंध गामना लोकोष राथे अथ्वा गामनी रीत रिवाजिस साथे मोटे बागे आ लोग गितनी रचना थती होईच एटला मडे आ जवेचन में घाणी वीडी वाढ़नारा लोग गित येमने रचेलू छे रढ़ियाडी रातमा थी लेवामा आवेलू छे हवे वीडी वाढ़नारा एटले के आ लोग गितमा पती अने पतनी एक स्रम जीवी परिवार नी जे दम पत्ती छे नायक अने नाईका कि जे ज्यादा तर एटले के ग्राम्य जीवन माटे जे पतनी छे ते घर नू काम पण करे छे अने घर नू बद्धूज काम अपड़े जाणिये चे के घर काम जो होता है वो सारा करती है और वो निप्टाने के बाद वो खेत में भी उनका पती का साथ देने के लिए वो जाती है लेकिन उनके पती के साथ काम करते हैं फिर पती जो पत्नी उनको मदद करती है लेकिन उसको कोई मान सन्मान देता नहीं है एक तरफ पत्नी घर का सारा काम निप्टाने के बाद भी पती को मदद करने के लिए खेत में जाती है और वहां क्रोप जो किया है वो काटने का काम करती है लेकिन पती पत्नी को इतना मान देता नहीं है उसका कोई वैल्यू करता नहीं है इसलिए जो है उनकी पत्नी वो बाद में बोलती है कि हुवे वीडी वाडवा नहीं जाओ नहीं जाओ वीडी वाडवारे लोल ऐसा बार-बार जो पोएम में आता है एक लाइन इससे कहती है कि मैं इतना आपको मदद करती हूँ लेकिन आप उसका कोई वैल्यू करते नहीं है इसलिए मैं आपके साथ अब वीडी वाडवने के लिए यानी घास काटने के लिए आउंगे ने इटले के यहां एक पती औने पत्नी श्रम जीवी दमपत्ती नी वाद करवामा आवेली छे एक स्रमिक वर्ग एटले के पुरुष वर्ग द्वारा जे निष्ठिर पुरुष नी स्वार्थ पट्टूता सामे स्त्री केवी चडियाती बतावामा आवेली छे जे पुरुष ना रोस्नो भोग बनीने पण ए पोते पोतानी आजीवीकानू मडेलू शाधनने शोना हीरा जीवू अमुल्य गणे छे अने स्रम कार्यमा एटले के काम करवामा पण पुरुष करता ते आगड छे अने जे काम करे छे तेमा थी पोते बीजाने पन खवडावे छे पुरुष करता वधारे एटले के नायक करता पन वधारे काम करे छे अने भारो चड़ावा माटे वटे मार्गूनी मदद लेई छे ए वटे मार्गूने पोतानो भाहिमानी ने गरे लेई जैने एमने जमाडे छे एवो बंदू प्रेम अने एवो खमीर बतावे छे लोग गित मा जे समाज जीवननी कार्मीयाने धर्दार आपने जनिये छे के पुरुस वर्ग श्त्री ने हममेसा नीची मानतो हुई छे परन्तु आ लोग्गित मां स्त्री ने हम में पुरुष करता एडले के नायक करता नायका ने चड़ियाती बतावामा आवेली छे जे दरेक शेत्रे काम करवामा पण आगड़ छे एमनों खमीर बतावामा पण आगड़ छे एमनों जे खुमारी आने सहज भवना छे ते पण बुरुष करता चड़ियाती बतावामा आवेली छे पोते आजीवीकानु जे साधन मड़े छे एडले के जे अनाज एमने मड़े छे तेमा थी पोते पन खाई छे ने पोताना एवा बिजा भाई ने पन खवड़ावे छे आप्रकारे नर्वु गर्वुस्त्री दाक्षिनियों पोताना संसार ने केवो जिर्वी जाने छे ते अलोग गित मा असली संदरियों शत्तु करे छे एल्ले के नायक करता नायकाने अलोग गित द्वारा चडियाती बतावामा आवेली छे अब हम पोयम को देखते हैं सवरे सो नान्न मारू दातडूर लोल हीरणों बांधियों काथ मुझावाल मुझी लोल अवे नहीं जाओं विडीवाडवार लोल यानी के सोना रूपा यानी गोल्ड का सोनानू मारू दातर डूरे लोल यानि जो क्रोप कटने का जो साधन होता है वो सोने का बना हुआ है वो उनकी आजिवी का कशाधन है वो सोने का मानती है और लोल वर्ड साथ में रखा है ताकि जो पोएम गाने का जो राग है वो बेट्टा है इससेलिए साथ में सावरे सोनानों मारू दातरडूरे लोल, हीरनों बांधियों हाच हाच यानी जो हैंडल है वो पकड़ने का मुझा वालम जी वालम जी वर्डज उनके पती के लिए इस्तेमाल किया गया है वो पती से नाराज नहीं होती है लेकिन पती को वो मुझ एडले के मारा वालम जी एडले के पती पती ना माटेया शब्द उप्योग करे छे जे भगवन रूप गणेज हुवे नहीं जाऊं वीडिवाडवारे लोल मैंने पहले आपको समझाया है वो लाइन का कहने का मतलब है कि पतनी पती को इतना मदद करती है घर का सारा काम निप्टाने के बाद उनके पती को हेल्प करने के लिए जाती है फिर भी पती को उनका कोई value होता नहीं है इसलिए वो कहती है कि अब मैं आपके साथ विडी यानी घास क्रोप काटने के लिए आऊंगे नहीं परणी वाड्यारे पांच पूड कारे लोल मेणे वाड्या छेदस वीस मुझा वालम जी लोल हवे नहीं जाओं विडी वाडवारे लोल इटले के परणी है इटले के उनके पती ने वाड्यारे पांच पूड कारे लोल यानी उन्होंने सिर्फ पूड के ये उन्होंने कितने काटे है दस वीस इटले के दस वीस एने का प्याशी मुझे वालम जी लोल हवे नहीं जाओं विटी वाडवारे लोल इटले के महारा पती हवे हुँ तारी साथे घास का पावेश नहीं पर्णियान नो भारो में चड़ावी ओरे लोल पर्णियान नो भारो में चड़ावी ओरे लोल हुरे यूबी वनवाट मुझा वालम जी लोल हवे नहीं जाओं विटी वाडवारे लोल इटले के पर्णियान नो भारो इटले के पती नो भारो में चड़ावी ओरे लेके पत्नी ने खुद ने चड़ा के दिया है उसके सर के उपर जो क्रोप है उसका जो बंडल बनाया गया है उसको उसके सर के उपर रखा है उम्रे उभी वनवाट यानि वो खेत के रास्ता है वहाँ वो खड़ी है मुझे वालम जी लोल यानि खुद का बंडल वो नहीं खुद चड़ा सकती है इसलिए किसी के हेल्प लेने के लिए वनवाट यानि रास्ते बे वो खड़ी है हवे नहीं जाओं वीडी वाडवारे लोल वाटे निकडियो वटे मार गूरे लोल वाटे यानि रास्ता निकडियो वटे मार गूरे यानि रास्ते बे गोई एक इंसान वहां से गुजर रहा था बाइमुने बारडी चड़ाव मुझा वालम जी लोल हवे नहीं जाओ विडी वाडवार लोल बाइमुने बारडी चड़ाव यानि रास्ते से जो इंसान गुजर रहा था उसको क्या कहते हैं भाई कि भाईया मुझे भारडी यानि जो घास का पुड़का है बंडल जो बनाया है वो उसके सर के उपर रखने के लिए उसको कहती है मुझा वालम जी लोल यानि उसके पती को संबदन करती है पर्णियाने आवी पाली जार दीर लोल यानि पर्णियाने आवी पाली जार दीर लोल इटले के जो उनके पती है उन्हों जो स्रमकार्य किया है उन्होंने जो मजूरी की है उसके बदले में पाली जार दी जार दी यानि जुवार जो गहों जैसा धन्य आता है उसको जार दी जुवार के वामावेशे पाली यानि पहले के जमाने में एक बर्तन का जो साधन है उसको भरके यानि पहले के जमाने में ऐसा कुछ था नहीं इसलिए जो अमुक माप का अनाज वो खटा करते थे उसको पाली जाड़ी यानि कम से कम ज्यादा तर दो केजी जैसा जुवार यानि जुवार का क्रोप उसके भाग में आता है उन्होंने जो काम किया है उसके बदले में मारे आवेलू मानों घौं यानि उसको यानि पतनी को मानों घौं मिलता है यानि 20 केजी जैसा गेहूं उसको उसकी मजुरी में मिलता है यानि यहां भी उनके पती से वो ज्यादा काम किया है इसलिए उसके हिस्से में ज्यादा अराज आया है पणिये बर्यू छे येंडू पेटरूरे लोल मेरे जमाल मरो बीर मुजा वालम झी लोल हवे नहीं जाओं विड़ी वाडवारे लोल पणिये यानी उनके पती ने उस में उनके हिस्ते में जो आना जहाया है इस से उनका खुद का पेट बरा है पहली लाइन है परणिये भर्यूचे यानो पेटडूरे लूल यानि उन्होंने खुद ने उनका ही पेट भरा हुआ है यानि दुसरी लाइन में ऐसा लिखा है कि मेरे जमाडियो मारो वीर एटले उनको जो बंडल चड़ाने के लिए जो मदद किया था वो इनसन को उनके घर लेके आया वीर यानि उसके भाई उसको उसके घर लेके आती है और उसको भी जो अनाज उसके हिस्से में मिला था उसमें से वो उनके भाई को भाई मान के खिलाती है यानि यहां भी उनके पति से वो ज्यादातर चड़िया दी यानि वो अच्छी मानी जाती है मुझे वालम जी लूल हुए नहीं जाओं वीडी वाडवारे लूल यानि मैं आपके साथ अब घंस काटने के लिए आओंगे नहीं यानि पोयम में हर लाईन में पति से पतनी को चड़िया ती यानि ज्यादा तर अच्छी बताई गई है यानि नायक करता नायका ने चड़िया ती बतावा मां आवेलीच परणियां एक एटला पुड़का वाड़ेला छे 5, ज्यारे, नाईक आएक एटला वाड़ेला छे 10, 20 परणियां एस्नु करियो छे भारो परणियां ने भारो नाईक आए चड़ावेलो छे ज्यारे परणिया एडलेके एना पती ए एनी पत्नीने भारो चड़ावेलो हतो नै ज्यारे पत्नी बले एना पती भारो नथी चड़ावता परंतु ए रस्तापर उबेला वटे मार्गुनी मदले ने पोते भारो चड़ावेशे अने एने जे परणियाने किटली जुवार मड़े छे स्रम कार्य बदल पाली जुवार मड़े छे ज्यारे एने किटला मड़े छे 20 मन गउं अने परणिये एटलेके पोताना पती जे अनाज आवे छे तेमा थी पोतेज पेट भरिय के पोतेज खादू छे जे आरे पतनी एटलेके नाइक आये जी अना जावेलू छे तेमा थी मदद करनार व्यक्तिने पोतानो भाय मानी ने पण जमाडे छे आरी ते नायक करता नायी का चड़ियती बतावा मा आवे छे रेकेट में लिखा है रड़ी राज यहां पोए जविर चंद मेगानी संपादक इस प्रकार से ये बहुत ही अच्छा लोगित जविर चंद मेगानी ने रचना की है अब हम क्वेस्टिन आंसर करेंगे साट क्वेस्टिन है नायी का सेन वड़े घास कापे छे तो नायी का दातरड़ा वड़े घास कापे छे सेकंड मार्गमा नायी का सी मदद मांगेच तो नायी का रास्ते में नायी का जो गुजर रहा है वटे मार्गू उसको हेल्प करने के यानि जो क्रोप का बंडल था वो उनके सर के उपर चड़ाने की हेल्प मंगती है इल्ले के मार्गमा नायी का भरो चड़ावानी मदद मांगेच तो नायक नायी का ने सी मजूरी मड़ी तो के नायक नायी का ने वीडी वाडवानी मजूरी मड़ेच इल्ले के नायक ने पाली जुवर मड़ेच जेरे नायी का ने माणूं गौं मड़ेच अब सेकंड नाम कि उसके प्रती वह रोस नहीं है लेकिन उनके पती को भी ज्यादा प्रेम करती है इसलिए वह घर का सारा काम करती है लेकिन घर का सारा काम करने के बाद वह उनके पती को हेल्प करने के लिए जाती है इसमें उसका प्रेम ही है लेकिन उनके पती के द्वारा उनका जो काम है उ उसका कोई वैल्यू नहीं रखता है इसलिए उसके संधर्भ में प्यार से वो कहती है कि हवे नहीं जाओं वीडी वाडवा रे लोल वीडी न वाडवा पच्छण नाइका नो आहे तो छे सेकंड नंबर का क्यूस्टन है नाइक नो स्वार्थ ने नाइका नी स्वार्थ छडवे छे जारे पोता नी मदद करनार पतनीनो भारो छड़ावतो नथी जारे नाईका पोता नो पतीनो भारो छड़ावे छे अने एक पटिनो बहरो चड़ावे छे ए बराबर अने जियारे नायक जी अनाज मड़े छे तेमा ती एप पोतैज बरावर पोतावनों पेट भरे चे यार यारे नाई का निस्त्वार्त बनने पोते वटे मारगुजे लावे चे तेनी पोतावनों भाय माने गरे प्रेमथी जमाडे चे आरे ते नाईक निस्त्वार्त भावना अलेखन पामी चे अब इसमें long question main important है बाड की exam में important ये weightage है ये हमारा जो poem है उसका long question compulsory ये बहुत ही important question है most important question है इसलिए उसको अच्छी तरह से देखना है विडी भाडनार लोग इतमा नायक करता नायका सीरीत चड़िया दीचे फ्रेंड मैंने आपको समझा है कि नायक यानि पती नायका यानि पतनी नायक पती से पतनी किस प्रकार से चड़िया दीचे आपने लोग इतमे समझा है इसी प्रकार से आप ये poem को समझ के इसका आंसर देना है जैसे समझा देता हूं के नायक जो है वो स्वार्थी है तो नाई का निस्वार्थ કરે શે પરંદુ એમા પતાની પતની ાક્તલી રાહત નથી જેારે નાયક પોતે પોતાનુ કામ अने चत्ता पण ए पोता ना पति ने प्रेम करई छे अने जयारे पोता ने मदद माटे वटे मारगुनी मदद लेए छे अने तेना द्वारा पोते भारो चड़ावी ने पोता नों काम पुर्णा करे छे જશડ પતાના મળેલુ અનાજ પતનાકીથ पतनी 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 ने मढ़े चे तेमा थे वटेमार गुने जमाडे चे आ प्रमाणे बीजा ने हेल्प करीने एड़ले के भीजानों पॉन ए भीजाने पॉन संबंद बनावे छे औने भीजाने पॉन जमाड़े छे आरे ते नायक पती करता पत्नी हमेशना माटे चड़िया थी बतावे ली छे आद प्रकारे लॉंग क्विस्चन थशे वस्फ्रेंड यहां हम ये पोयम को अच्छी तरह से बराबर समझ लिया है आपको थोड़ा रीड करके ये लोगित करें